हेलो गाईज, वेलकम टो मिस्टिक हिंदी, टारो, क्यासी हो आप सब लोगा, I hope, I wish, I pray दिल से कि आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, और आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं, इस रीडिंग में, हम देखने वाले हैं, नेक्स्ट थ्री इसकी एनोजी, आपके परसन अगले तीन दिन क्या कुछ फील करेंगे, उनकी फीलिंग, एमोशन, इंटेंशन, वो क्या सोचेंगे, क्या चलेगा उनके दिल और दिमाग में, यह हम देखने वाले, guys, यह एक जनरल रीडिंग है, टाइमलेस रीडिंग है, और कलेक्टिव जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, मेल हो फीमेल हो, देख सकते हो, सेम सेक्स के लिए भी देख सकते हो, कोई भी सिचुएशन चल रही है, आपके कनेक्शन में आप यह रीडिंग देख सकते हो, तो चलो शुरू करते हैं रीडिंग को, बट उससे पहले बता दू, अगर आप पहले बार आए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा ऐसी ही टारो रीडिंग्स, कैंडल वाक्स रीडिंग्स आपको यहां पर मिलेगी रोज, एवरी डे मैं यहां पर वीडियो डालती हूँ 2 पीम को, अल्सो अगर आपको परसनल रीडिंग लेनी है अगर आपको कोई भी रिलेशनचिप, रिउनियन रिचुल कराना है, मैरिज कमिटमेंट रिचुल कराना है, self love ritual कराना है या फिर आपको activated crystal products चाहिए आपको spell jar बनवाना है spell oil बनवाना है सारे numbers आपको whatsapp के description box में मिल जाएंगे सिर्फ whatsapp करिए please call करना avoid करिए ठीक है या screen पे भी आपको number दिख रहा होगा ठीक है तो चलो I hope अपने channel को subscribe कर लिया होगा और जैसे कि मैं रोज बताती हूँ मैं रोज दो question के answers देती हूँ किनी दो subscribers के question का answer में देती हूँ वीडियो के बीच में कहीं पे भी तो tune in पूरा वीडियो देखेगा skip skip करके देखो गया और अगर आपका question का answer मेंने दे दिया और आपने वो miss कर दिया तो आपका loss हो गया ठीक है और आज भी आप वीडियो में कमेंट जरूर करिएगा आपका एक सवाल आप पूछ सकते हो पहले अपना नाम फिर अपने partner का नाम और फिर आपका सवाल आपको one line में लिखना है ठीक है और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करना है क्योंकि जो लोग वीडियो को लाइक नहीं करते जो मेरे वीडियो को किसी एक परसन के साथ या कहीं पर भी शेर नहीं करते मैं उनका question नहीं लोगी समझ लीजिए एक energy exchange है चलो let's start with the reading दिखते हैं कि क्या कुछ आपके परसन नेक्स त्री देज फील करेंगे चलो let's see next त्री देज के energy आपके परसन क्या कुछ फील करने वाले हैं for the next त्री देज इन नेक्स त्री देज दिवाइन प्लीज क्लियर मेसेज दे help करिये और बताए कि next त्री देज आपके परसन क्या feel करने वाले है क्या सोचने वाले है क्या चलेगा उनके दिल और दिमाग में इस रिष्टे को लेकर और आपको लेकर चलिए माता जी की blessings भी दे लिए है चलो let's see home spirit self distorted perception circles wishful expectations accountability तो मैंने यहाँ पर कार्ड निकाल रहे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं टारो कार्ड से इन कार्ड को clarify करेंगे और देखते हैं कि आपके person next three days क्या feel करेंगे divine पीज बताए होम की energy क्यों है why is home here home का कार्ड यहाँ पर क्यों आया है for the next three days home क्यों है judgment okay देखे मुझे ऐसा लगता है कि आपके person को next three days ऐसा मैसूस होगा जैसे आप उनका घर हो वापके साथ you know जैसे उन्हें लोटना है आपके पास उनके अंदर से यह उन्हें feel होगा उनको अंदर से आवाज आएगी उनका दिल कहेगा उनका मन कहेगा कि उन्हें लोटना चाहिए आपके पास उन्हें वापस आपके पास आजाना चाहिए उन्हें अपना decision ले लिना चाहिए हो सकता है यह person काफी time से आपको लेकर कोई decision pending रख रहे है कोई भी decision नहीं ले रहे थे और finally अब मुझे next three days में इस person का decision होता हुआ दिख रहे है उनकी मन में काफी clarity आती हुए दिख रहे है कि उन्हें क्या करना है उन्हें क्या चाहिए उन्हें क्या नहीं चाहिए क्या सही गलत इसकी clarity आपके person को आने वाली है जहां तक कि मैं देख रहे हूँ ये person काफी deeply सोचेंगे जगह होती है जहां पे हम हमेशा लोटते हैं, वहां पे हमारी comfort होती है, वहां पे हमारी family होती है, वहां पे हम, you know, हमें किसी का डर नहीं होता, हम safe feel करते हैं, ऐसे ही आपके person आपके पास बहुत safe feel करते हैं, उन्हें घर वाली feeling देते हो आप, और मुझे ये person घर लोटते तो एक deep self-realization, एक deep self-reflection करते वे दिख रहे हैं और काफी clarity के साथ कोई decision किसी नतीजे तक पहुचते वे दिख रहे हैं ठीक है, वाइ, spirit, self, your divine, please clear message देजे और बता लिए वाइट, cards गिर रहे हैं, so let me pick it up Okay, why is this spirit self here? क्यों है spirit self यहाँ पर? Okay, five of swords, the wheel of fortune तेखें, कहीं न, कहीं, इंसान, वो बोलते हैं, कि इंसान दुनिया से जूट बोल सकता है, सबसे जूट बोल सकता है, लेकिन खुद से जूट नहीं बोल सकता तो वो बहुत ही, सही चीज है, क्योंकि कहीं न, कहीं, next three days आपके person, खुद के आत्मा से जूटनी बोल पाएंगे खुद की soul से जूटनी बोल पाएंगे, अगर वो काफी टाइम से आपको यह शोग कर रहे थे कि वो आप में इंट्रेस्टे नहीं है, या वो आपसे डील नहीं करना चाहते, वो नहीं लौट कराना चाहते, वो नहीं प्यार करते आपसे तो यह वही चीज हो गई, कि इनसान, देखो, changes तब आते है न, जो आप reality को accept कर लेते हो क्योंकि अगर आप reality को accept नहीं कर रहे हो, इसका मतलब आप ब्रहम में जी रहे हो, आप खुद से जूट बोल रहे हो, आप लोगों से जूट बोल रहे हो तो आपके person कहीना की next three days में reality को accept कर लेंगे, कि हाँ भाई situation ऐसी है, और मुझे इससे deal करना है, ठीक है, गलती मेरी यहाँ होई, सामने वाले की गलती यहाँ होई, अब आगे क्या, तो आपके person कहीना की, जैसे मैंने बोला, self-realization, self-acceptance, self-reflection करते वे दिख रहे हैं, और उस रिष्टे को नहीं चाहते, और जब यह वह accept कर लेंगे, तो universe भी आप दोनों को एक करने में अपनी पूरी ताकत लगा देगा, तो आप देखो कि कहीना की next three days में, आपको ऐसा feel होना शुरू हो जाएगा, जैसे चीजे आपके हक में होना शुरू हो गई है, चीजे, you know, आ your distorted perception को यहाँ पर the moon card clarify कर रहा है, देखें कई बार क्या होता है, कि इनसान जब अंदर बहुत गुसा लेकर बैठता है, रिसेंटमेंट लेकर बैठता है, या बहुत ज़्यादा है feeling से, तो आपके परसन काफी time से अपनी feeling से लड़ रहे थे, क्यूंकि वो सच को accept नहीं कर र बहुत ज़्यादा हो गए थे, बहुत ज़्यादा है कि नहीं करना मुझे नहीं चाहिए यह वाली आपके परसन की तो कहीना की चीजों से भाग रहे थे, चीजों से बच रहे थे, you know, they were trying to be, मतलब कहीना की यह परसन एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे, कि वो अपसे प्यार है, ठीक है, और कहीना की सवज़ा से क्या हुआ, इस परसन ने अपने आपको एक ब्रहम की दुनिया में जैसे कैद कर लिया, ठीक है, और मुझे नेक्स त्री डेज में यह परसन उस ब्रहम से बहा निकलते हुए दिख रहे है, वो रियालाइस करेंगे और एक्सेप्ट करे जाए है उनके अंदर, ठीक है, सब्सक्राइब अजिक है, इस सब्सक्राइब करने पड़ते हैं, अपको जब आप किसी से प्यार करते हो, आपको पता है कि आपको उसको खोरना नहीं है, तो आप चुप नहीं रह सकते हैं लंबे समय तक, आपको एफोर्ट डालने पड़त है, आपको हिम्मत करके यू आपको उस पॉर्सन सा अपनी पील्ग करने पड़ती है, वही आपके परसन मुझे नЕक्स त्री डेंस में करते हुए दिख रहे है, हिम्मत बना कर ये आपके पास आएंगे ठीक है, अपनी पीलिंग्स एक्सप्रेस करणे, कि अगर उने माफ़ भी मांगेंगे, they will apologize to you if needed, ठीक है क्योंकि उनको पता है कि उन्हें आप चाहिए हो उनके दिल को पता है कि उन्हें आप चाहिए हो बस वो action नहीं ले रहे है काफी time से टाल रहे है action लेने को तो मुझे यही चीज होती होती भी दिख रहे है यहाँ पे, why is wishful expectations here the lovers और bottom of the deck में hate of wands oh my god, guys, आप manifest कर रहे हो कि इस person को अगर ऐसा है तो comments में ज़रूर बताना ले क्योंकि मुझे बहुत clearly ऐसा दिख रहे है कुछ लोग यहाँ पे अपने partner को literally manifest कर रहे हो आप एक romantic union, reunion को manifest कर रहे हो देखो क्या है ना कि आपके person in the next three days मुझे अपनी expectations भी आपके सामने रखते हुए दिख रहे है या आपके expectations पे खरे उथरते दिख रहे है ठीक है, वो अपसे बहुत प्यार करते है guys, बहुत romantically you know, they are involved in you बहुत जादा ये person आपसे प्यार करता है तो ये person definitely for sure, ये person you know, आपके पास आने वाला है आपको आपसे communicate कर सकता है और reunion में आने वाला है तो ये तो आपके expectation थी ना इस person से, कि ये person में पस वापस आ जाए मुझसे बात करे, मेरे और इसका रिउनियन हो जाए, happy reunion वही मुझे next three days में होता हुआ दिख रहा है, तो आपके expectations, आपके wishes, आपके dreams आपके manifestation पूरी हो रही है accountability की energy क्यों है why is accountability here chariot and page of pentacles दिखे ये person definitely जानते हैं, मानते भी है इस चीज को कि गलती, जो भी उन्होंने आज तक गलती करी है न, वो उस चीज को मानते वे दिख रहे है, accept करते वे दिख रहे है okay, यह यह चीज मेरी गलत हुई मैं यहाँ यहाँ गलत गया, मैंने यह यह गलत करा ठीक है, और जब आप गलती accept कर लेते हो, मैंने बोला किसी भी चीज में आपको आगे बढ़ना है accept करो, ठीक है अगर आप कोई भी काम कर रहे हो, आपने reality को accept कर लिया न, आप वही आधी जंग जीच जाते हो तो कहीं न कि आपके person accept करते वे मुझे दिख रहे हैं कि okay, यहाँ मेरी गलती होई, मैंने यह गलत किया और जिसके बाद आप दुनों के बीच में चीजे फटा फट आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी जो एक obstacle आगया था न, वो क्यों आया क्योंकि आपके person अपनी गलतिया ही accept नहीं कर रहे थे, वो क्रेडिबिलिटी ले ही नहीं रहे थे, जो उन्होंने अच्छा किया और accountability उस चीज की नहीं रहे थे, जो उन्होंने गलत किया था तो वो मुझे होता हुआ दिख रहे है जिसके बाद आप तोनों के बीच में movement, quick movement होना शुरू हो जाएगी चीज़ें आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी in the next three days और, देखो मैं यह नहीं बोल रहे हूँ कि आपके person बहुत कोई बड़ा एकदम offer लेकर next three days में आ जाएंगे, शादी कर लेंगे आपसे, ऐसी बात नहीं कर रहे हूँ मैं पर कुछ बहुत ही चोटा offer लेकिन बहुत ही meaningful offer क्योंकि उनको बस चाहिए एक opportunity, उनको बस चाहिए कि तुम मुझे एक मौका दो, मैं अपने आपको prove करता हूँ, ठीक है और अगर आप उनको वो मौका दे देते हूँ बहुत हद तक चीज़े you know, change होने वाली है let's see कि ये person next three days क्या feeling करेंगे आपके लिए divine please clear message दे और बताएए, next three days की feeling क्या होने वाली आपके partner की reunion, I told you, claim this energy guys, claim this energy, तुरंत reunion, ये आपको लिखना है comment section में happy reunion लिखो, happy reunion होना बहुत जरूरी है third party next three days की क्या energy होने वाली है responsibilities next three days की क्या energy होने वाली है divine, please clear message देजिए detachment chaser unsatisfied और जो last card है spread का वो है soul contract okay यहां कार्ड निकाल लिए, अब इन कार्ड को clarify करते हैं, बात करें ठीक है, सबसे पहले तो आपके person और आपके बीच मुझे एक happy reunion होता हो देख रहे, next three days में ये person के अंदर से ही ये feeling आएगी कि उन्हें आप वापस आजाना चाहिए, उन्हें जोड जाना चाहिए, जब इनसान deeply सोचता है, जब वो अकेला होता है, जब सोचता है, वो deep जाके, तब उसे realize होता है कि यार नहीं, मैंने बहुत लेट कर दिया है, it's high time, कि मुझे अब चले जाना चाहिए, क कि आप दोनों चाहिए, कितने बार दूर हो जाओ, आप दोनों फिर एक होते ही हो, for sure, और वहीं मुझे कहीं नेक्स त्री डेज में होता हुआ दिख रहा है, कि आपके परसन आपके तरफ ही आएंगे, क्योंकि वो आपको complete package मानते है, उनको लगता है, कि उनको आज तक जि लग लाते हो, आप positivity हो, you are everything, ठीक है, तो यह परसन जब तीप जाके सोचेंगे, तब हुने ही रिलाइज होगा, कि नहीं यार, वापस जाना चाहिए, and we should reunite, ठीक है, क्योंकि ऐसा हुआ भी है, पास्ट में, हुआ है किनी comments में जरू हो गताना, ठीक है, हुआ है, हुआ है क कही न कही मुझे ऐसा लगता है, कि यह परसन कही बार, डिस्ट्राक्ट होए है, ठीक है, मैं सब की बात नहीं कर रहे हूँ, जिनको पता है कि उनके पार्टर के लाइफ में थर्ड पार्टी आती है, या आई है, या है अल्रेडी, मैं उनकी बात कर रहे हूँ, यह सिर्प के लिए बता रहे हूँ, कि यह परसन कही बात डिस्ट्राक्ट हो जाते है, यह बहक जाते है, इस परसन को, यह कही न कही भटक जाते है, that happens with this person, लेकिन कही नेक्स त्री डेज में मुझे असा लगता है इस परसन को रिलाइस होगा कि थर्ड पार्टी आ जाती है आप दोनो इस वक्त, थर्ड पार्टी आप दोनों को हमेशा के लिए एक नहीं होने देती है, ठीक है, अगर वो सिर्फ अपने मन की सुनते रहेंगे, और जो राइट है वो नहीं करेंगे, तो ऐसा ही चलता रहेंगा, यह ब्लोकेज है इनको रिलाइस होने वाले है, एक बहुत इंजल ऑफ दो ओशन है, देखें, मुझे बहुत स्ट्रोंगली ऐसा मैसूस हो रहा है, कि आपके परसन कही ना कहीं, देखो उनको ना बैलन्स का मतलब समझ आ जाएगा, कि देखो उनके लाइफ में कुछ और रिस्पोंसिबिलिटी हो सकते है, उनकी फैमिली हो सकते है, उ मैं यहाँ busy हूँ, मैं वहाँ busy हूँ, मेरी यह problem है, मेरी वो problem है, ऐसा करते करते कहीं ना कि इस person ने आपसे दूरी बनाई, आपके emotional needs का ध्यान नी रखा, तो इस person को next three days में यह feel होने वाला है, कि हर चीज को balance करना बहुत ज़रूरी है, balance is important, प्यार सबसे उपर है, बाकी च है, यह है, वो है, फलारा निमका, तो अब वो next three days में यह समझेंगे कि आप भी तो उनकी responsibility हूँ, राइट, और इस detachment here, divine please see your message दे और बताए, देखो अब तक जितना भी इस person ने आपसे दूरी रखी, जब भी आपसे बात नहीं करी, जब भी आपको अपने से दूर किया, हमेशा इस person stress में रहे है, हमेशा इस person को मन की शांती ही नहीं मिली है, ठीक है, तो इस person को next three days में वो जो phase था जहां पे वो अकेले रहना चाहते थे, वो नहीं चाहते थे आपसे deal करना, नहीं चाहते थे आपसे बात करना, उस phase से बहार निकलते हुए दिख रहे है, they themselves will come out of that phase और वो खोद आपसे बात करेंगे, अब तक है आपसे दूर भाग रहते हैं, आपको बहल बोल रहते हैं, I will come back to you, किसी proposal के साथ, you know, let's start, I am ready, मैं ready हूँ, मैं तयार हूँ, ठीक है, so be ready, आपको भी ready रहना है, if you want this person back in your life, chaser के energy क्यों है, the wheel of fortune, nine of pentacles, वो बोलते हैं, कि अगर आप किसी चीज को दिल से जाहो, तो पूरी काइनात उसे आपका बनाने की कोशिच में लग जाती है, व कि person अब तक आप से भाग रहे थे, बोल रहे थे, आपको मुझे नहीं चाहिए, मुझे तुमें चेज नहीं करना, you know, दूर भागो, या आप में भी ऐसा बहेव कर रहे थे, कि भई, अब मैं तुझे चेज नहीं करूंगी, अब मैं तेरी पीछे नहीं आऊंगी, तुझे गूमपे के चीज़े आपके पास ही आती है, जो आपका है, वो आपको मिलेगा, तो ये person आपका है, आप चाहिए उससे कितना दूर भाग लो, ये आपसे कितना दूर भाग ले, universe अपना काम करती है, अगर आपको उस person से deal करना है, अगर आपके जिंदगी के किताब में लि चाहिए आप दोने दूसरे से कितना ही दूर भाग रहे हो, और मुझे असा लगता है, आपको उसके लिए ग्राटिट्यूड शो करना है, आपको दिवाइन को थांक्यू बोलना है, ठीक है, जाहे, देखो क्या होता है, कि हम लाइफ में एक बहुत बड़ी चीज भूल जा ठीक है, ठीक है, अनसाटिसफाइड क्यों है, देखो इस परसन को ना, वो होता है कि आपके पास एक पूरा, एक पितारा है, खजाने का, लेकिन फिर भी आपका ध्यान उस एक चमकने वाली चीज पे जाएगा, जो पितारे से बाहर पड़ी हुई है, आपके पास बहुत सा बहुत सारी चमक्ति हुई, चीज आपके पास, बहुत सारी हीरे जवाराद आपके पास है, लेकिन आपका ध्यान का जाएगा, वहाँ पर पड़ी हुई एक चमक्ति चीज पे, आपका भी साटिसफाइड ही नहीं होते है, आपके परसन की प्रोबल्लम रही है, कि किसी भी स समय से गढ़ी मत जाते हैं जो कि उसार देड्रों लिडिया तरव कितना पहुती है। मैं अपने इस परसने को मुझे बहुत लग दिये हैं बहुत प्रुट्छिनिटी दिये अपने अपको पूंग करने के आपने को आपने जन ज्तार प्रीज को कि अथ हम thể शेलती आपके मौके की कोई भी वाल्यू नहीं थी बट अब कहीं नगर ये पर्सन को एक युनिवर्स एक मौका देगा कि वो आपके पास आए इस रिष्टे के एक नई शुरुवात करे और वो इस अपॉर्चिनिटी को अच्छे से अपनाए ठीक है अगर वो ऐसे ही रहेंगे अगर ये ऐसे ही रहेंगे तो मुझे लगता है फिर युनिवर्स इनको दूर करेगा आपसे ताकि इनको समझे कि ये क्या घो रहे है क्या गवा रहे है कभी-कभी आपसे कोई परसन दूर जाता है कल जिन्होंने वीडियो में कमेंट किया था ठीक है। जिन्होंने वीडियो को लाइक है जिन्होंने वीडियो को शेयर किया है। देखते है कि उनकी सवार के जवाब दे देती हो पहले और फिर अप लास्ट का आंसर देंगे। ठीक है सो हेलो जो फर्स्ट क्वेशन मैं पिक कर रही हूँ आज के लिए वो है आपको स्क्रीन पर दिखेगा भी अलका सगोत्रा का है अलका ने पूछा है कि क्या मुकल और मेरा रिष्टा रिष्टे का कोई पॉजिटिव फ्यूचर है ठीक है तो अलका थांक यू आपका अपने कमेंट किया आपने मेरे वीडियो को लाइक किया आपने मेरे वीडियो को शेयर किया ठीक है और चलिए आपक के सवाल का मैं जवाब दू तो वीडियो को लाइक करो शेयर करो और अपना कमेंट डालो ठीक है फॉर्माट जैसे अभी स्क्रीन पर आपको दिख रहा है वैसे ही रखने है ठीक है चालो लेट सी अलका एंड मुकुल नाइन फेंट करते हैं उनको आप बहुत ज्यादा और अगर नहीं हो तो maturity wise वो आपको अपने से ज्यादा देखते हैं उनको लगता है आप बहुत समझदार हो आप बहुत sorted हो आप complete package हो उनको लगता है वो आपको definitely चाहत तो उनकी है आपको अपनी wife बनाने की वो आप में वो सारी qualities देखते हैं जो वो अपनी wife में देखना च जाते हैं but at the same time मुझे असा लगता है कि possibilities बहुत strong है आपके रिष्टे का जो outcome है वो या future जो है वो positive होने का क्योंकि उत्रा ज्यादा वो आपको पसंद करते हैं और उनके नजरों में आपके definitely बहुत value है अब चीजे depend करती हैं उनके हिम्मत पर ठीक है कि वो आपके लिए कि कितरा हिम्मत बना सकते हैं but अगर आप manifest करते हो क्योंकि आप एक बहुत strong manifester हो तो अगर manifest करते हो तो मुझे ऐसा लगता है कि चीजे आपके लिए काफे positive हो सकती है और आपके relationship का outcome भी positive हो सकता है जो भी आप चाहते हो इस रिष्टे का जो future होना चाहिए चाहे फिर वो तो अपने career पे और अपनी growth पे भी ध्यान दो ठीक है क्योंकि आपके अंदर बहुत potential है आप बहुत आगे जा सकते हो आपने जो dreams देखे हैं अपने career को लेकर वो पूरे कर सकते हो अगर आप दिल से अपनी चीजों को करते हो और पूरी confidence के साथ करते हो और definitely मुझे लग रह देखे हो तो thank you so hello जो second question में आज ले रही हूँ वो राखी का है राखी1218 जिनकी ID है चली देखते हैं उन्होंने question पूछा है कि आप जानना चाहते हैं और रभी के साथ शादी के जांसर है क्योंकि उनका रिष्टा कहीं और fix हो गया है चली राखी जी देखते हैं क्या रभी के साथ आपके रिष्टा शादी होने के कोई chances है या नहीं राखी और रभी यहाँ पर है eight of wands star card night of pentacles और bottom of the deck में है two of pentacles और the lovers लेकि सबसे पहले तो राखी जी चाहें आप दोनों के बीच में अभी क्या situation हो लेकिन आपके person आपसे बहुत प्यार करते हैं और व नहीं चाहते हैं वो भी चाहते हैं आपको काफी जादी और वो शादी भी करना चाहते हैं क्योंकि वो अपसे बहुत त्यार करते हैं लेकिन कहीं ना कहीं मुझे असा लगता है कि अगर ये person अपने family के against जा सकते है तो ही ये रिष्टा आगे बढ़ सकता है जिसके chances मुझे थोड़े से कम दिख रहे हैं वैसे तो अगर इनकी शादी कहीं fix नहीं हो ये होती ना तो मुझे लगता है कि ये आपको commitment देते भी और उस commitment को निभाते भी लेकिन अगर इनकी शादी fix कहीं हो चुकी है तो उसमें मुझे chances उसके वज़े से थोड़े कम दिख रहे हैं लेकि लेकिन मुझे पता नहीं 90% ऐसा लग रहा है कि नहीं हो पाएगा 10% आपको hope रखना है positive रहना है क्योंकि जैसे देख रहो हमारे माता जी बैठी है आप जैसे pray करोगे तो हो सकता miracle हो जाए आप जिस भी बगवान में मानते हो pray करो अगर miracle बगवान तो सब कर सकते है तो positive रह hopeful रहो लेकिन cards ने तो यहाँ पर मना कर दिया है cards कहीं न कहीं बता रहे है कि थोड़ी chances 90% chances नहीं 10% अगर आपका luck favor करता अगर आपके person मना पाते अपने घरवालों को तो हो सबता है ठीक है okay तो चलो let's clarify the last card आज की reading का last card जो है soul contract okay the hand man or queen of nations देखे क्या है न कि आपने इस person को definitely बहुत कुछ सिखाया है आपने इस person को प्यार का मतलब सिखाया है आपने इस person को यह सिखाया है कि life मतलब life को देखने का नजरिया भी आपने इनका काफी ज़ादा बदला है यह person मुझे नहीं लगता इतने emotional कभी थे इनको इतना ज़दा connection कभी किसी के साथ feel होता था लेकिन आपने वो चीज इनको feel करवाई है so you are definitely special आपने बहुत improve किया है इस person को बहुत सुधारा है तो आपने बहुत कुछ सिखाया है जो यह person को जिंदगी में बहुत ज़दा काम आएगा so यह चीज आपके person को realize होगा कि आप इस person के life में इनको बहुत कुछ सिखाने के लिए भी आए हो आपने बहुत कुछ सिखाया है इस person को बहतर बनाने के लिए मैं आपका जो योगदान है वो भी बहुत बड़ा रहा है ठीक है चलो love messages देखते हैं और इस reading को एंट करते हैं ठीक है तो अगर आप love messages देखना चाहते हो तो continue देख सकते हो वीडियो को okay divine please clear message और बताए कि हमारे viewer के लिए उनके partner के दरफ से क्या message है उनके partner उनसे क्या कहना चाहते है with time love and hatred have faded तो ये कही न कही परसन बोल रहा है कि वक्त के साथ प्यार और जो नराजगी है या नफरत है जो भी है वो कही न कही फेड हो चुकी है मुझे तो नहीं लगता it was a difficult decision तो जो भी decision इस person ने लिया है वो difficult था it was good it was bad but it was real तो जैसे भी था प्यार सच था I didn't find you initially attractive तो मेरी शुरुआत में आप इनको attractive नहीं लगे but जैसे जैसे वक्त गया आप इनको attractive लगते गए the more I try to forget you the more I miss you तो जितना ज्यादा मैंने try किया तो में भूलाना उतना ज्यादा तो मुझे याद आए you were not loyal to me तो तो तुम मेरे साथ loyal नहीं थे I had many heartbreak since we broke तो मेरे बहुत सारे दिल टूटे बहुत heartbreaks हुए जब से तुम हम दोनों का breakup हुआ I miss your sexy body तो कहीं न कहीं आपकी sexy body को miss कर रहे है I wonder what you what would it feel to be married with you तो ये person कहीं न कहीं wonder कर रहे है imagine कर रहे है कि आपके साथ चादी करना कैसा फील होगा last message है you need to move on and forget me तो ये person आपको बोल रहे है कि तुम मुझे बुला दो और आगे बढ़ जाओ बट मुझे न लबता reading में तो ऐसी कोई energy निकल की नहीं आई है and I'm hopelessly in love with you तो मैं बहुत जादा hopelessly तुमारे प्यार में हूँ ठीक है कैसे लगी reading comments में जरूर बताना and congratulations जिनके दो लोगों की सवाल के जवाब मैंने दिये और आप भी अपनी सवाल का जवाब पा सकते हो अगर आप इस वीडियो के नीचे अपना question बेजते हो इस format में जो उन्होंने जैसे बेजाता और वीडियो को like करो, share करो ये criteria है और Instagram पे भी मुझे follow कर लो Instagram की link आपको description box में मिल जाएगी इस वीडियो के और याँ, see you in the next video, bye